Hello friends, welcome to Sapna simple and easy cooking. आज हम बनाएँगे क्रिस्पी और टेस्टी इंस्टेंट chakli. इन चकलियों को बनाने के लिए बिना कोई दालों को भूनने की ज़रूरत, ना इन्हें पीसने की झंझट। और जिन्होंने कभी chakli बनाई भी नहीं है वो भी ये chakli परफेक्ट तरीके से बना लेंगे। इन्हें बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बर्तन में ढाई कप पानी को उबालने के लिए रख दिया है। अब इसी में दो चम्मच तेल डालेंगे। अब एक चम्मच नमक डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तीन से चार मिनट तक मीडियम आंच पर उबलने के बाद पानी को उबाल आ गया है। अब उबलते हुए पानी में थोड़ा-थोड़ा करके दो कप चावल का आटा डालेंगे और मिक्स करते रहेंगे। इस तरह से मिक्स करते रहने की वजह से चावल की गुठलियाँ नहीं पड़ेगी। अब दो चम्मच बेसन डालकर अच्छी तरह से चावल के आटे के साथ मिक्स करेंगे। बेसन और चावल के आटे को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब गैस की फ्लेम बंद करेंगे। अब इन्हें पंद्रह मिनट के लिए ढक के रखेंगे। इस तरह से ढक कर रखने की वजह से चावल और बेसन का आटा हल्का सा पक जाएगा और इसी से चकलियाँ क्रिस्पी बनती है। पंद्रह मिनट के बाद इस आटे को एक थाली में निकाल लेंगे। आटा अभी भी गर्म है, लेकिन हम इसे आसानी से मिक्स कर पा रहे हैं। इसमें से गुठलियाँ निकल जाए इस तरह से हमें इसे मिक्स करते रहना है। आटे को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप अपने तीखे के प्रमाण के अनुसार इसमें लाल मिर्च का पाउडर कम या ज़्यादा रख सकते हैं। डेढ़ चम्मच धनिया जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिरी पाउडर, आधा छोटा चम्मच अजवाइन, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा, डेढ़ चम्मच तिल। मैंने यहाँ पे हल्के लाल रंग की तिल इस्तेमाल की है। अब एक और चम्मच तेल डालकर सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर आटा आपको थोड़ा ज़्यादा सूखा लग रहा है तो थोड़ा-थोड़ा पानी छिड़क कर भी आप इसे गूंद सकते हैं। आटे में सूखे मसाले अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें आधा छोटा चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। और ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन अदरक लहसुन की पेस्ट की वजह से चकलियों का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब स्वादानुसार और थोड़ा नमक डालेंगे। हमने पहले भी पानी उबालते समय इसमें नमक डाला था, इसलिए टेस्ट करके देखिए और आवश्यकता अनुसार ही नमक डालिए। अब आटे को मसलते हुए अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हमें इसे इस तरह से मिक्स करना है और गूंदना है कि ये बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए।
chakli के मिक्सचर के लिए आटा हमने गूंद लिया है। अब आटा सूख न जाए इसलिए इसे एक गीले कपड़े से या गीले पेपर टॉवेल से कवर करके रखेंगे। अब चकलियाँ बनाने के लिए मैंने यहाँ पे chakli का सांचा लिया है। अब इस सांचे को अंदर की तरफ तेल लगाएंगे। chakli के शेप के डिस्क को भी तेल लगाकर इसे सांचे में डालेंगे। chakli के सांचे को तेल लगाने के बाद अब आटे को भी हल्का सा तेल लगाकर अच्छी तरह से गूंद लेंगे। अब chakli के सांचे में जितना मिक्सचर भरा जाए उस प्रमाण से मिक्सचर की लोइयां बनाएंगे। अब इसे सांचे में भरेंगे। मिक्सचर भरने के बाद सांचे के ऊपर का हिस्सा हम आसानी से दबा पाए उतना ही हमें मिक्सचर इसमें भरना है। अब एक प्लेटफॉर्म के ऊपर या प्लेट के ऊपर एक प्लास्टिक बिछाकर इसके ऊपर तेल लगाएंगे। अब प्लास्टिक के ऊपर एक एक करके आपको जिस भी साइज़ की chakli बनानी है वैसे ही एक एक करते डालते जाइए। chakli बनाने के बाद जो chakli का आखिरी किनारा है उसे हम अंदर की तरफ चिपका देंगे, जिससे ये तलते समय खुलेंगे नहीं और तलने के बाद भी chakli का शेप वैसे ही बना रहेगा। अब इसी तरह से सारी चकलियाँ बनाते जाएंगे। चकलियाँ तलने के लिए तैयार है। अब इस तरह से इसे प्लास्टिक के ऊपर से निकाल लेंगे। चकलियाँ तलने के लिए मीडियम आंच पर तेल गरम हो गया है। अब एक एक करके मीडियम आंच पर गरम किए हुए तेल में चकलियाँ डालते जाएंगे। तेल के प्रमाण से मैं इसमें एक साथ छः चकलियाँ तल रही हूँ। अब चकलियों को एक साइड से दो मिनट के लिए मीडियम आंच पर तलेंगे। लगभग दो मिनट तक तलने के बाद आप देख सकते हैं चकलियों से झाग निकलना कम हो गया है। अब हम इन्हें पलटेंगे और दूसरी साइड से भी लगभग दो मिनट के लिए मीडियम आंच पर तलेंगे। लगभग तीन से चार मिनट तक मीडियम आंच पर तलने के बाद आप देख सकते हैं चकलियों से झाग निकलना बिल्कुल ही बंद हो गया है, यानी कि ये पूरी तरह से पक चुकी है। अब हम इन्हें तेल में से निकाल लेंगे और एक टिश्यू पेपर पर रखेंगे, जिससे इनमें से एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाएगा। आप देख सकते हैं चकलियाँ बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनी हैं। चकलियों को पूरी तरह से ठंडा करने के बाद इन्हें तीन से चार हफ्तों के लिए एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। आपको भी ये सिंपल, क्रिस्पी और टेस्टी इंस्टेंट chakli की recipe ज़रूर पसंद आएगी। आप इसे बनाकर देखिए। recipe अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसी तरह की एक से बढ़कर एक recipe के साथ अगली बार फिर मिलेंगे। Thank you.